नमस्कार, मैं नियाज खान और आप देख रहे हैं News Express. आपको पता है कि भारत पाकिस्तान का संबंध कैसा है, कितना तीखा है और ख़ास करके पिछले 10 सालों की अगर बात की जाए तो पिछले 10 सालों में भारत और पाकिस्तान का संबंध काफ़ी ज़्यादा तीखा हुआ है। ये 2008 की ही बात है। 2008 से ही जब मुंबई में अटैक हुआ था उसके बाद से ही भारत पाकिस्तान के बीच बातचीत बंद है, क्योंकि भारत हमेशा से ये कहता रहा है कि पाकिस्तान को सबसे पहले आतंकवाद को बंद करना होगा, तब जाकर के कोई बात आगे बढ़ेगी, बातचीत होगी। लेकिन इस पिछले 10 सालों में ये दूसरा मौका है जब भारत के तरफ से कोई पाकिस्तान दौरे पर गया हुआ है। सबसे पहले तो आपको बता दें कि सुषमा स्वराज गई हुई थी और उसके बाद अब जो है s jaishankar विदेश मंत्री पाकिस्तान दौरे पर गए थे और अब वो वापस भी आ गए हैं। SCO की बैठक में शामिल होने के लिए s jaishankar को जाना पड़ा था और इस दौरे की बहुत ज़्यादा बातचीत है। खास करके हम मीडिया, पाकिस्तान मीडिया की बात करें तो पाकिस्तान मीडिया में ये दौरा, s jaishankar का दौरा सुर्खी बटोर रहा है, क्योंकि शायद पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा उम्मीदें थी कि शायद भारत, जब भारत के जो विदेश मंत्री जा रहे हैं तो शायद कुछ बातचीत हो, क्योंकि पाकिस्तान की हालत जो है वो बिल्कुल ही ख़राब है, खस्ता हाल है फिलहाल, खास करके व्यापार के मामलों की बात की जाए तो। तो ये तमाम मुद्दे हैं जो s jaishankar के दौरे के बाद चर्चा हो रही है और ये चर्चा का विषय बना हुआ है और इन्हीं मुद्दों पर हम बातचीत करेंगे। और हमारे साथ अमीन जी हैं, वरिष्ठ पत्रकार हैं। अमीन जी, जैसा कि मैंने इंट्रो में ये सारी चीज़ें थोड़ी सी बैकग्राउंड के बारे में बताया कि किस तरीके से सारी चीज़ें पाकिस्तान और भारत के संबंध जो हैं हमेशा से तीखे रहे हैं और ये दूसरी बार ऐसा हो रहा है कि s jaishankar जो हैं, मतलब भारत की तरफ से कोई विदेश मंत्री पाकिस्तान गया हुआ है और इस दौरे को लेकर के काफ़ी ज़्यादा चर्चा है। तो सबसे पहले ये दौरा पाकिस्तान के लिए कितना इंपॉर्टेंट आपको लगता है?
अब मुझे मुझे लगता है कि ये एक तरह से अगर अगर कहा जाए तो बस जो है खाना पूर्ति की गई है।
जी।
क्यों <clears throat> क्योंकि भारत भारत जो है अपने स्टैंड पे कायम है और पाकिस्तान अपने स्टैंड पे कायम है।
हम्म।
<clears throat> दोनों का स्टैंड एक ही है।
हम्म।
वो पाकि वो जो है भारत के कश्मीर में आतंकवाद को फैलाते हैं, भारत कहता है कि ये रोको, और दूसरी चीज़ कि अगर रोकोगे तो भी संबंध आगे बढ़ेंगे और नहीं रोकोगे तो वो कैसे रोक सकता, क्योंकि वो तो उसी से उन उनका जो है खाना पीना चलता है।
हम्म। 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 हम्म।
तो वो जो है आतंकवादी, जो बड़े बड़े आतंकवादी हैं जहाँ पे वहाँ पे रह रहे हैं और वहाँ के आईएसआई जो है उनको प्रशिक्षण देती है, उनको सुरक्षा देती है, तो सारे तो भारत के जो जितने बड़े ये चीज़ें देखने को मिली थी कि दोनों आतंकवादी देशों पे जो है अपना अपना चलता रहता है।
हम्म।
लेकिन भारत का कल भी कल का भी स्टैंड यही था और लेकिन जो विदेशी मामलों के जानकार हैं, जो जिनकी बातें जो लिखी पढ़ी जाती है उनका नज़रिया अलग है, क्योंकि ये बिजनेस का फार्मूला है, हाथ कैसे मिलाए, जेस्चर कैसा था, चश्मे की स्टाइल क्या थी, कपड़े कैसे थे, क्या क्या हुआ।
हम्म। हम्म।
तो पाकिस्तान में जब कल जयशंकर साहब पहुंचे तो काफ़ी अच्छे वातावरण में उनका स्वागत, उनका उनका जहाज जब लैंड किया तो वहाँ के बड़े आईएफएस अधिकारियों ने उनका स्वागत किया, फिर जो अच्छे माहौल में बात हुई।
हम्म। हम्म।
इस इसके साथ ही बरखा दत्त बरखा दत्त को इंटरव्यू देते हुए जो है क्या कहते हैं, पूर्व प्रधानमंत्री Nawaz Sharif, Nawaz Sharif के भाई हैं शहबाज शरीफ जो प्रधानमंत्री हैं, तो पूर्व प्रधानमंत्री ने कह दिया कि अगर प्रधानमंत्री आते तो अच्छा होता।
जी जी।
इसी तरह जो है पीपुल्स पार्टी के जो है सर्वे सर्वा क्या कहते हैं बिलावल भुट्टो जो पूर्व विदेश मंत्री भी रह चुके हैं, उनका कहना था कि वो तो आए हैं तो वो अपनी ही बात करेंगे, वो अपना स्टैंड छोड़ेंगे नहीं।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन जो पाकिस्तानी जनता है और जो पाकिस्तानी पत्रकार हैं या जो दोनों मुल्कों को लोगों को जोड़ के देखना चाहते हैं, उनका यही कहना था कि बर्फ को पिघलनी चाहिए और बातचीत आगे बढ़नी चाहिए।
हम्म।
इसके साथ ही साथ आप ये आपने देखा होगा कि जम्मू कश्मीर में 10 साल बाद जो है सरकार बनी है।
हम्म। हम्म।
फारूक अब्दुल्ला पहले से ही ये बात करते हुए आए हैं, रट रहे हैं कि एक तरह से कि बातचीत होनी चाहिए। बातचीत अच्छी बात है कि बातचीत होनी चाहिए, लेकिन बातचीत जो है मतलब कैसे होनी चाहिए? बातचीत ये हो कि दोनों दोनों हाथ खुले हों और दोनों के दिल जो है खुलूस हों, अच्छे हों, उस माहौल में बातचीत होनी चाहिए।
हम्म।
बस वही चीज़ जो है ए, ए, एक एक तरह से रही। लेकिन जो है जब SCO की बैठक हुई तो आज जो है क्या कहते हैं s jaishankar jaishankar ने पाकिस्तान के जो हॉस्पिटलिटी है उसकी काफ़ी अच्छी अच्छे तरीके से तारीफ किया और कहा कि बहुत ही अच्छा आयोजन हुआ है।
हम्म। हम्म। हम्म।
दूसरी चीज़, दो तीन बातें जो है आयोजन से पहले क्लियर हो गई थी कि बाइलेटरल सीरीज नहीं है।
हम्म।
मतलब कहने का मतलब यह है कि वन टू वन खाली हम SCO के लिए जा रहे हैं, पाकिस्तान से अलग से बात नहीं होगी। ये थोड़ा सा अजीब सा लगा।
हम्म। हम्म।
ऊपर से जो है पाकिस्तान जो है दिवालिया होने के कगार पे है, कर्ज पे कर्ज ले रहा है सऊदी अरब से, चीन से, जहां से किसी भी तरह से अपनी मसीहत को आर्थिक हाँ अर्थव्यवस्था को बचा के रखे हुए हैं।
हम्म। मुसीबत जी।
तो एक चीज एक चीज कहना पड़ेगा कि भारत एक बड़ा देश है और पाकिस्तान एक छोटा सा देश है जिसकी आबादी 25 करोड़ है, 20 से 25 करोड़, और भारत की आबादी 140 करोड़ है।
हम्म।
तो अंतर तो है, आर्थिक व्यवस्था अंतर है। अभी जो है एक महीना पहले जो है जो है क्या कहते हैं विदेशी विदेशी मुद्रा भंडार का जो जो डाटा आया उसको देख के तो बड़े बड़े के पसीने छूट जाएंगे। तो उस हिसाब से देखा जाए तो जो है सिर्फ कर्ज को कर्ज से तरीके से देने के लिए पाकिस्तान है। पाकिस्तान को चाहिए कि जो भारत कह रहा है उसमें ये नहीं कहा जा रहा है कि आप 100% जो है आतंकवादियों को खत्म कर दो, लेकिन कुछ तो हो, कुछ तो कार्रवाई हो, कुछ तो चीजें हो कि आतंकवाद ना हो, पाकिस्तानी ट्रेनिंग लेके आईएसआई के ट्रेनिंग लेके जो है कश्मीर में कोई खून खराबा ना हो, आराम से दोनों देश रहें।
हम्म। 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 हम्म।
और हमारे तरफ से जैसे बाघा बॉर्डर से जो है रोज 200 से 300 ट्रकें जाती हैं, जहां टमाटर, भिंडी, करेला, मिर्च जिसका बेतहाशा जो है बढ़ी हुई है, वह पाकिस्तानी रुपया का हाल इतना बुरा है कि एक डॉलर के जो है 300 से ऊपर है और हमारे यहाँ जो है तिरासी चौरासी पे चल रहा है। तो ये सारी चीजों को समझना चाहिए, जो जिनको समझना है वही नहीं समझ रहे हैं तो क्या है, चलता रहे।
बिल्कुल, भारत ने तो पहले ही अपनी सारी बातें क्लियर की हुई हैं कि बातचीत होगा, व्यापार होगा, हर वो चीज़ होगी जो दूसरे देश के साथ होती है, जो एक देश को आगे बढ़ाने में काम आए, उसकी अर्थव्यवस्था को सुधारे, लेकिन उसके लिए शर्त एक है कि आतंकवाद को ख़त्म करना होगा। मतलब सरहद के उस पार से आतंकवाद को बिल्कुल ख़त्म करना होगा, फिर भारत जो है हर मसले पर बात करने के लिए पाकिस्तान के साथ तैयार है। और इस जयशंकर का जो पाकिस्तान जाना हुआ वो सिर्फ और सिर्फ SCO की बैठक में शामिल होने के लिए वो गए हुए थे, इसके अलावा कोई और बातचीत नहीं हुई। हालाँकि हो सकता है कि पाकिस्तान इसकी उम्मीद कर रहा हो कि शायद कुछ बातचीत हो, कुछ बात बने, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। s jaishankar सिर्फ SCO की बैठक में गए, शामिल हुए और जो भी, जो भी वहाँ की बातचीत थी या फिर जो भी वहाँ की यो, योजनाएं थी बातचीत के लिए, उन सारी वो सारी चीज़ें की और वो सीधे वापस आ गए। तो कुल मिलाकर के अब यही कहा जा रहा है कि पाकिस्तान हमेशा से भारत के साथ हाथ मिलाना चाहता है, लेकिन भारत ने भी शर्त रखी हुई है कि आपको आतंकवाद खत्म करना होगा। फिलहाल इतना ही, नमस्कार।